अगर आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हो, आपने SentUp Exam दिया है और मैथमेटिक्स के सभी ऑब्जेक्टिव का सही आंसर की जानना चाहते हैं SentUp Exam का, तो इस वीडियो को अंत तक देख सकते हैं। देखिए ये जो आप लोगों के लिए एग्जाम आयोजित हुई है उसी का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखिए हम एक एक क्वेश्चन को जो है कि काफ़ी इजी तरीके से हम बताएंगे, तो आप लोगों के माइंड में जो है कि यह सवाल बैठ जाएगा और पूरी तरह से आप लोग समझ जाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग देखिए पहला क्वेश्चन है कि यदि ए का मान यहाँ पर देखिए दिया है, यहाँ पर क्या है कि तीन पर पावर चार है और गुना पाँच पावर तीन है, और बी का मान क्या है तीन पावर दो और गुना पाँच पर पावर दो है। तो कह रहा है कि महत्तम समावर्तक ए बी बराबर व्हाट, तो इसका जो है कि महत्तम समावर्तक क्या होगा। देखिए निकालने का जो है कि अभाज्य गुणनखंड से महत्तम समावर्तक निकालने का सबसे इजी नियम है। यहाँ पर देखिए जैसे दोनों में कॉमन ढूंढिए, जैसे तीन यहाँ पर भी है और बी में भी तीन है, तो महत्तम समावर्तक में हम क्या करते हैं कि सबसे कम पावर वाला मान लेते हैं। जैसे यहाँ पर भी तीन आ गया, यहाँ पर भी तीन आ गया, तो दोनों में कम पावर वाला कौन तीन है, तो ई है तीन पर पावर दो, तो तीन पर पावर आपको क्या हो गया दो। उसके बाद यहाँ पर देखिए पाँच पावर तीन है और यहाँ पर भी पाँच पावर दो है, तो दोनों में पाँच क्या है कॉमन है। तो आप देखिए ई पाँच लेंगे कि ई पाँच लेंगे, यह आपको जो है कि सोचना है। तो देखिए कम पावर वाला, कम पावर यानी मौसम में कम पावर, तो पाँच पर पावर क्या लेंगे आप दो लेंगे। तो देखिए तीन तिया नौ, पचे पच्चीस, गुना कीजिए तो नौ पचे पैंतालीस है, नौ दूनी अठारह चार बाईस, दो सौ पच्चीस। तो इसका सही ऑप्शन आपको क्या होगा ए, और आंसर हो गया दो सौ पच्चीस। अब देखिए अगला क्वेश्चन जो आपको है क्वेश्चन नंबर दो, इसको कह रहा है कि पी बटा क्यू के रूप में लिखिए, यानी परिमेय संख्या के रूप में आपको लिखना है। तो यहाँ पर ऊपर में जो देखिए बार का जो साइन है तो इनको हटाएंगे तो यहाँ पर देखिए क्या है जीरो दशमलव चार तीन बार है, तो बार का साइन हटाएंगे तो ये जो है ना तैतालीस, इनको कुछ भी नहीं करना है, ऊपर में लिख देना है। अब देखिए बार के बाद क्या है जीरो है, तो जीरो को इसमें से घटाइए, घटाना है, घटाने के पश्चात अब यहाँ पर देखिए एक दो, तो दो गो संख्या पर क्या है बार का साइन है, तो दो गो जो है कि नौ दे देना है। तो यहाँ पर आपको क्या होगा तैतालीस बटे निन्यानवे। तो अब यहाँ पर देखिए तो इसका सही ऑप्शन आपको क्या होगा, वो होगा आपको बी होगा, तैतालीस बटे निन्यानवे। अब अगला क्वेश्चन इन्हीं का देखिए, कह रहा है कि चतुर्भुज के सभी चारों कोणों का योग होता है, तो यह तो 360 डिग्री होता है, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर कह रहा है कि ग्यारह बटे अस्सी का दशमलव प्रसार है। तो देखिए, तो शांत कब होता है, जब आप किसी भी संख्या में भाग दीजिए दशमलव के बाद भी पूरी तरह से कट जाए तो उसी को हम क्या कहते हैं, शांत कहते हैं। अगर नहीं कटे तो उसे हम क्या कहते हैं, अशांत कहते हैं। तो यहाँ पर अस्सी है, तो देखिए आठ गुना दस यानी दो और पाँच का क्या आ गया, अभाज्य गुणनखंड, तो इसलिए इसका दशमलव प्रसार क्या होगा, शांत होगा। अस्सी से वैसे भी ग्यारह में भाग दीजिए पूरी तरह से कट जाएगा दशमलव में। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। तो अगला क्वेश्चन नंबर पाँच है। तो पाँच में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सी संख्या, देखिए निम्नलिखित में कौन सी अभाज्य संख्या है। तो अभाज्य संख्या का मतलब वह हो गया कि वह संख्या एक और स्वयं के अलावा दूसरे संख्या से विभाजित नहीं हो। तो इक्यानवे देखिए तेरह सत्तर इक्यानवे कट जाता है, इकतालीस किसी भी संख्या से जो है कि विभाजित नहीं होगा, पचासी भी विभाजित हो जाएगा, एक सौ इक्कीस भी हो जाएगा। तो इसका सही ऑप्शन आपको क्या हो गया, बी हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कह रहा है कि बहुपद, यहाँ पर दिया है कि आठ एक्स जोड़ यहाँ पर क्या है, चौदह का शून्यक है। तो देखिए अगर A X plus B, A X plus B का फॉर्म रहता है तो इसका शून्यक क्या होता है, वो होता है आपको माइनस बी बटे ए होता है, माइनस बी बटे ए। तो यहाँ पर आपको बी का मान क्या हो गया, चौदह हो गया, और ए का मान क्या हो गया, आठ हो गया। तो देखिए दो सत्ते चौदह, दो चौके आठ, तो माइनस सात बटे क्या हो गया आपको चार। तो ये ऑप्शन बी में है, तो इसका सही ऑप्शन क्या हो गया आपको बी। तो इसका शून्य क्या हो गया, माइनस सात बटे चार। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपको क्वेश्चन नंबर सात है, कह रहा है कि एक सौ अट्ठाईस बटे यहाँ पर क्या है, एक सौ अड़सठ है का सरलतम रूप है। तो सरलतम रूप निकालने के लिए आपको क्या करना होता है कि उनका एलसीएम निकाल दीजिए और जो है कि उसी संख्या जितना निकलते उससे भागा दीजिए, या नहीं तो ऐसे जो बारी बारी से कटा करके भी आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखिए एक सौ क्या है, अट्ठाईस है, उसके बाद एक सौ क्या है, अड़सठ है, तो दो से ऊपर में भाग देंगे तो चौंसठ दूनी एक सौ क्या होता है, अट्ठाईस होता है, और एक सौ अड़सठ है तो ये आपको चौरासी दूनी एक सौ अड़सठ होता है। फिर दो से भाग दीजिए तो ये आपको हो गया बत्तीस, ये आपको हो गया बयालीस। फिर दो से भाग देंगे तो ये आपका सोलह हो गया, ये आपका क्या हो गया इक्कीस दूनी बयालीस, तो सोलह बटे क्या हो गया इक्कीस। इसका सही ऑप्शन आपको होगा बी। सरलतम रूप मतलब क्या, छोटा रूप, यानी कट के जो आपको मान आएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन नंबर आठ है। आठ यह कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है। तो इसमें कह रहा है कि अपरिमेय संख्या, तो जो रूट के अंदर में रहता है वो अपरिमेय संख्या होता है, जो रूट के बाहर हो जाता है वो परिमेय संख्या हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए उनचास का वर्गमूल क्या हो जाएगा सात, तो रूट से बाहर आ गया तो ये परिमेय संख्या हो गया।
इसी में देखिए एक का वर्गमूल एक होता है और सोलह का वर्गमूल चार होता है, तो ई भी रूट से बाहर आ गया और चार का वर्गमूल दो होता है, तो ई रूट ओवर पाँच है, इसका वर्गमूल नहीं निकलेगा, तो यही आपका क्या होगा, अपरिमेय संख्या होगा। तो आठ का सही ऑप्शन आपको हो गया डी रूट ओवर पाँच। देखिए यह क्वेश्चन को जानना बेहद ही जरूरी है क्योंकि आपको जो फाइनल एग्जाम में पूछे जाएंगे तो फाइनल एग्जाम का जो क्वेश्चन है इसी पर आधारित रहेगा। तो इसलिए SentUp Exam का जो क्वेश्चन पेपर है बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि Bihar Board ने अभी अब की बार मॉडल पेपर जारी नहीं किया है और पहली बार ऐसा हो रहा है कि Bihar Board ने डायरेक्ट जो है कि SentUp Exam के लिए क्वेश्चन भेजा है। तो यह तैयारी करने में आपको काफ़ी मददगार साबित होने वाली है। अब चलिए अगले हम इसके क्वेश्चन को देखते हैं। इनका अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन द्विघात समीकरण है। तो द्विघात समीकरण का क्या मतलब, दो का घात, द्विघात का मतलब दो का घात, यानी x पर अगर पावर दो है तो उसी को हम द्विघात समीकरण कहते हैं। तो इसमें देखिए ये तो आपको बहुपद होगा ही नहीं, ये बहुपद आपको होगा ही नहीं। क्यों नहीं होगा बहुपद, तो आप लोग जान लीजिए कि देखिए अगर रूट के अंदर में वेरिएबल राशि रहता है तो बहुपद नहीं होता है। और यहाँ पर भी देखिए कि आपको रूट ओवर एक्स गुना रूट ओवर एक्स करेंगे तो एक्स तो बाहर आ जाएगा लेकिन स्क्वायर नहीं चढ़ेगा। वैसे भी ई जो है कि टू से गुना करेंगे तो ई रूट के अंदर में एक्स है तो ई भी आपका बहुपद नहीं हुआ। अच्छा ये भी आपको निकल जाएगा। इसको देखिए a minus b into a plus b क्या होता है, a square minus b square, यानी रूट ओवर एक्स का स्क्वायर और टू का स्क्वायर। तो रूट से तो ये बाहर निकल गया, तो एक्स हो गया, उसके दो दूनी चार, एक्स माइनस फोर, यानी ये तो बहुपद हो गया। तो ये देखिए कह रहा है कि द्विघात बहुपद, तो द्विघात बहुपद नहीं होगा, द्विघात बहुपद नहीं होगा क्योंकि दो का पावर नहीं आया। ये तो बहुपद ही नहीं है क्योंकि रूट के अंदर में एक्स है। अब देखिए यहाँ पर होल पावर तीन है तो फाइनली एक्स पावर तीन आएगा, तो ये त्रिघात बहुपद हो गया। तो अब एक ही चीज बचा है, यही ठो क्या होगा इसका द्विघात बहुपद, क्योंकि ए प्लस बी का होल स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, यानी एक्स का स्क्वायर, तो यानी दो का घात आएगा। तो नौ का सही ऑप्शन आपको होगा ए। अगला क्वेश्चन अब आप देखिए क्वेश्चन नंबर दस, कह के निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है, तो नौ का वर्गमूल आपको तीन हो जाएगा, तो तीन क्या है आपका परिमेय संख्या है, तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा ए। अब अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन द्विघात बहुपद है, द्विघात बहुपद है जिसके शून्यक पाँच और माइनस तीन है। तो शून्यक देखिए पाँच और माइनस तीन आपको दे दिया है, यानी अल्फा और बीटा का मान दे दिया है। तो द्विघात बहुपद आपको निकालना है। तो द्विघात बहुपद का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एक्स स्क्वायर माइनस अल्फा जोड़ beta into x plus alpha beta, ये फॉर्मूला होता है। अब देखिए अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होता है, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है माइनस बी बटे ए।
ये माइनस बी बटा ए होता है। तो यहाँ पर देखिए बी ए नहीं करना है, यहाँ पर अल्फा का मान पाँच हो गया, बीटा का मान माइनस तीन हो गया, तो पाँच माइनस तीन यानी दो, अल्फा प्लस बीटा का मान क्या हो गया दो। उसके बाद अल्फा इंटू बीटा निकालेंगे, तो अल्फा का मान क्या है पाँच है और बीटा का मान माइनस तीन है, तो माइनस तीन तो पाँच तिया माइनस पंद्रह हो गया, माइनस पंद्रह, तो अल्फा इंटू बीटा का मान माइनस पंद्रह, तो फॉर्मूला में रख दीजिए एक्स स्क्वायर माइनस अल्फा जो बीटा का मान कितना निकला है दो, तो दो एक्स हो गया, अल्फा इंटू बीटा का मान क्या है माइनस पंद्रह, तो यहाँ पर माइनस पंद्रह रख देंगे। देखिए एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस पंद्रह किसमें है, एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस पंद्रह, ये आपको मान है ऑप्शन ए में, तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा ए। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, तो यहाँ पर देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित में कोण थ्री एक्स माइनस वाई बराबर जीरो और three x plus five y बराबर छत्तीस का हल है। इसके ऑप्शन से ही चेक कर लीजिए। जैसे x का मान दो है तो यहाँ पर x के जगह दो रखेंगे तो तीन दूनी छः, तो छः में से छः घटेगा तब ना जीरो होगा, तो y का मान क्या होना चाहिए छः। ये ऑप्शन आपको ए में है, बारह का सही ऑप्शन आपको हो गया ए। अब अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह में कह रहा है कि बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह एक्स प्लस छप्पन का घात है। तो देखिए डिग्री कह रहा है तो सिंपल बात है, तो मैक्सिमम एक्स का मैक्सिमम पावर ही इसका घात होता है, तो एक्स का मैक्सिमम पावर क्या है दो है, तो इसका इसलिए इसका घात क्या हो गया, ये आपको हो गया दो। इसका सही ऑप्शन आपको हो गया बी, ये ठीक है। यानी x का मैक्सिमम पावर क्या होता है, घात होता है। अगर मान के चलिए कि पावर तीन होता है तो घात तीन होता है, दस होता है दस, यानी जो ज्यादा पावर रहेगा वही घात होता है। इतना आपने जान लिया है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है कि यदि दो चरों में दो रेखिक समीकरणों के आलेख प्रतिच्छेदी रेखाएं हो तो हलों की संख्या है। तो देखिए प्रतिच्छेदी रेखा कब होता है, प्रतिच्छेदी रेखा तब ही होता है जब सिर्फ एक हल होता है, यानी अद्वितीय हल। तो इसका सही ऑप्शन आपको क्या होगा ए, यानी रेखा प्रतिच्छेदी तब ही होगा जब सिर्फ एक हल होगा, एक से अधिक हल होगा तब रेखा प्रतिच्छेदी नहीं होगा। तो देखिए ओनली वन सॉल्यूशन, सिर्फ एक हल होगा इसका। अगला क्वेश्चन अब देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि त्रिघात, यहाँ पर देखिए तीन की घात है तो इसलिए त्रिघात बहुपद हो गया कि शून्यकों का योग होगा। तो शून्यकों का योग, तो त्रिघात बहुपद के शून्यकों का जो योग होता है वो आपको होता है माइनस बी बटा ए।
तो त्रिघात बहुपद का भी होता है शून्यकों का योग माइनस बी बटा ए, तो बी का मान माइनस तीन है, तो देखिए माइनस बी बटा ए, ए का मान एक है, माइनस माइनस क्या हो गया प्लस तीन। तो उसी प्रकार से इसका, इसका सही ऑप्शन आपको हो गया बी। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है कि समांतर श्रेणी एक बटा तीन, पाँच बटा तीन और नौ बटा तीन का सार्व अंतर क्या होगा। तो सार्व अंतर क्या होता है, देखिए इसको हम ए वन बोलते हैं, इसको ए टू और ये आपका ए थ्री हो गया। तो इनको हम डी से सूचित करते हैं, तो डी मतलब क्या हो गया ए टू और माइनस ए वन, यानी देखिए दूसरे पद में से जो है कि प्रथम पद को घटा देते हैं, यानी पाँच बटा तीन में से एक बटा तीन को घटा देंगे, तो देखिए पाँच बटा तीन में से एक बटा तीन को घटा दिए तो तीन तीन का एलसीएम तीन हो गया, पाँच में से एक गया चार, चार बटा तीन, तो इसका सही ऑप्शन आपको सी हो गया। सार्वंतर निकालने के लिए यानी अब देखिए या नौ बटा तीन में से पाँच बटा तीन को घटा दीजिए, ऐसे अभी कर सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है कि A X square plus B X plus C बराबर जीरो के मूल समान हो तो निम्नलिखित में कौन सत्य है। देखिए बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी तब होता है जब मूल समान होता है, तो इसका सही ऑप्शन आपको ए होगा। मूल समान होने पर ये हो गया और सब कंडीशन है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अठारह कह रहा है कि सभी वर्ग होते हैं, तो सभी वर्ग समरूप होते हैं, सभी वर्ग समरूप होते हैं, सभी वृत्त भी क्या होते हैं, समरूप होते हैं, सभी समबाहु त्रिभुज भी क्या होते हैं, समरूप होते हैं। तो इसलिए अठारह का सही ऑप्शन आपको होगा ए, समरूप होते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है कि द्विघात समीकरण, यहाँ पर आप देख रहे हैं द्विघात समीकरण का मूल होता है, तो ये द्विघात समीकरण का x का फॉर्मूला मूल निकालने के लिए क्या होता है, minus B plus minus root over B square minus four A C A बटे टू ए। तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा ए, यानी x का फॉर्मूला यही होता है द्विघात समीकरण के लिए मूल निकालने के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बीस। तो क्वेश्चन नंबर बीस कह रहा है कि त्रिभुज पी क्यू आर में क्यू आर को एस बिंदु तक बढ़ाया गया है, जिसमें पी आर एस एक सौ डिग्री है और पी क्यू आर सत्तर डिग्री है, तो कोण क्यू पी आर का मान होगा, ये चीज कह रहा है। तो कह रहा है कि त्रिभुज पी क्यू आर में, तो पहले ये कह रहा है कि त्रिभुज पी क्यू आर एक त्रिभुज है तो हम पी क्यू आर एक त्रिभुज बना लेते हैं। पी क्यू आर एगो त्रिभुज बना लिए। उसमें कह रहा है कि क्यू आर को एस बिंदु तक बढ़ाया गया है, तो क्यू आर है इसको जो है कि एस बिंदु तक जो है कि बढ़ाया गया है। तो यहाँ पर एक बिंदु एस हम ले लिए। लेने के पश्चात कह रहा है कि पी आर एस 100 डिग्री है, तो पी आर एस यानी इसका मान जो है वो आपको 100 डिग्री है। उसके बाद पी क्यू आर 70 डिग्री है, तो P Q R P Q R यानी बीच में जो होता है यही एंगल होता है, तो यही एंगल होता है। तो क्यू तो मतलब क्यू कोण कितना है, 70 डिग्री, क्यू कोण 70 डिग्री हो गया। तो कह रहा है कि क्यू पी आर का मान होगा, क्यू पी आर ये ई कोण निकालने के लिए कह रहा है ई कोण। अब देखिए सिंपल नियम, तो ई कोण और ई कोण का योग होगा 180 डिग्री, ई कोण ई कोण का योग होगा 180 डिग्री। तो ई 100 डिग्री है तो ई कोण कितना होगा, 80 डिग्री होगा। साधारण बात, तब ना 80 100 को जोड़ेंगे तो ई दोनों कोण मिला के 180 होगा। अब कह रहा है हे ई कोण, तो ई कोण कैसे निकलेगा, तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री। तो अब देखिए ई कोण ई कोण मालूम है तो ई कोण आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखिए 80 डिग्री या 70 डिग्री 150 डिग्री हो गया, आ, ई कोण 30 डिग्री होगा तब ना आपको 180 पूरेगा। तो फाइनली ई कोण कितना होगा, 30 डिग्री। तो 20 का सही ऑप्शन आपको होगा ये। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कह रहा है कि समांतर श्रेणी पाँच सात नौ ग्यारह का पच्चीसवां पद होगा, तो इसका पच्चीसवां पद क्या होगा। तो देखिए पच्चीसवां पद निकालने के लिए ए पच्चीस बराबर होता है ए प्लस पच्चीस में से एक घटा दीजिए, अगर पच्चीस है तो यहाँ पर लिखेंगे चौबीस डी, चौबीस डी, अगर छब्बीसवां पद कहेगा तो पच्चीस डी। अब देखिए ए का मान क्या हो गया, पाँच हो गया। ए मतलब प्रथम पद, तो पहला पद क्या है पाँच, ई प्लस है तो यहाँ पर आप प्लस देंगे, ई चौबीस है ना तो यहाँ पर आप चौबीस देंगे। ई डी देखिए, डी डी का मतलब हो गया कि ई जो देखिए दूसरा पद में से प्रथम पद को जो है कि घटा देना है, तो सात में से पाँच गया, ये क्या हो गया दो, ई पाँच है तो यहाँ पर पाँच देंगे, और चौबीस दूनी ई हो गया आपको अड़तालीस, तो अड़तालीस पाँच कितना हो गया तिरपन हो गया। तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा बी होगा, तिरपन निकल गया। फिर कह रहा है, अब देखिए कह रहा है कि बिंदु आठ जीरो स्थित है, तो देखिए इसमें ई मान होता है एक्स का मान, ई मान होता है वाई का मान, ई मान एक्स का, ई मान वाई का। तो देखिए एक्स का मान दिया रहे तो किस अक्ष पर होगा, एक्स के एक्स अक्ष पर होगा। अगर आपको जो है कि वाई का मान दिया रहेगा, एक्स का मान जीरो होगा तो वाई अक्ष पर स्थित होगा, इतना समझिए। तो एक्स का मान है और वाई का मान क्या हो गया जीरो, तो इसका मतलब है कि एक्स अक्ष पर स्थित है, ये क्या हो गया एक्स अक्ष। अगर यही रहता जीरो आठ तो हम बोलते वाई अक्ष पर स्थित है क्योंकि वाई का मान दिया है।
अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि समांतर श्रेणी इक्कीस अठारह पंद्रह का कौन सा पद जीरो है, कौन सा पद जीरो है। यानी आपको कह रहा है कि ए एन, ए एन बराबर जीरो, ए एन बराबर जीरो। तो अब यहाँ पर देखिए सिंपल नियम है, इसको आप जो है कि बढ़ा करके वैसे भी निकाल सकते हैं कि कौन सा पद होगा जीरो। तो अब देखिए जैसे इक्कीस है इसे, तो देखिए इक्कीस में से तीन गया पंद्रह हुआ, पंद्रह में से तीन गया, इक्कीस में से तीन गया तो अठारह हुआ, अठारह में से तीन गया तो पंद्रह हुआ, अब पंद्रह में से तीन जाएगा तो क्या होगा बारह, बारह में से तीन जाएगा नौ, नौ में से तीन जाएगा छः, छः में से तीन जाएगा तीन, और तीन में से देखिए तीन जाएगा तो जीरो। तो कौन सा पद हो गया आप लोग यहाँ पर देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो इसका आठवां पद क्या होगा, जीरो होगा। तो ये तो वैसे लिख के हम आती आप लोगों को बता दिए, लेकिन इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो सॉल्व करने के लिए नियम है कि ए एन बराबर जीरो। तो देखिए एनवा पद मान लिया है जीरो है, तो ए का मान आपको क्या हो गया इक्कीस प्लस एन माइनस वन, और डी का मान क्या हो जाएगा, देखिए अठारह में से इक्कीस घटेगा तो माइनस तीन होगा, माइनस तीन बराबर आपको हो गया जीरो। अब देखिए तो इक्कीस को इधर ले आइए तो माइनस इक्कीस हो गया, तो minus three n minus one बराबर आपको क्या हो गया माइनस इक्कीस, तो माइनस और माइनस कैंसिल हो गया, तीन सतह तीन सतह इक्कीस हो गया, तो एन माइनस वन बराबर सात हो गया, तो एन बराबर क्या होगा सात जोड़ एक यानी आठ हो जाएगा। इस प्रकार से भी आप निकाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन समांतर श्रेणी में नहीं है, कौन समांतर श्रेणी में नहीं है। तो देखिए तो जिसका सार्व अंतर जो कि हर जगह समान नहीं होगा तो वह समांतर श्रेणी में नहीं होगा। तो देखिए एक के बाद दो आ गया, दो एक तीन तीन एक चार, तो इसमें सब में एक एक बढ़ रहा है, तो इस समांतर श्रेणी में है। उसके बाद देखिए छः तीन नौ, नौ तीन बारह, बारह तीन पंद्रह, तो ये भी समांतर श्रेणी में क्योंकि तीन तीन बढ़ रहा है सब में। अब देखिए तो ई समांतर श्रेणी में होगा कि नहीं होगा, तो देखिए माइनस पाँच में तीन जोड़े तो माइनस दो हो गया, माइनस दो में तीन जोड़े तो एक हो गया, एक में तीन जोड़े तो चार हो गया, तो ये भी समांतर श्रेणी में, लेकिन यह आपको डी जो है समांतर श्रेणी में नहीं है। तो चौबीस का सही ऑप्शन आपको होगा डी। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन देखिए पच्चीस कह रहा है कि यदि किसी द्विघात बहुपद, यहाँ पर देख सकते हैं द्विघात बहुपद पी एक्स बराबर क्या है x square minus two x plus eight के शून्यक अल्फा बीटा हो तो अल्फा इंटू बीटा का मान क्या होगा। तो देखिए इसका कह रहा है कि गुणनफल, तो मूलों का गुणनफल बराबर क्या होता है सी बटा ए होता है। मूलों का गुणनफल क्या होता है अल्फा इंटू बीटा बराबर होता है सी बटा ए। तो एक्स स्क्वायर में जो गुना होता है वो ए होता है, एक्स में जो गुना होता है वो बी होता है, ई जो मान होता है सी, यानी ए बी सी। तो सी का मान आपको आठ हो गया, आठ हो गया।
एक्स स्क्वायर में कुछ नहीं गुना है तो मतलब एक गुना है, तो आठ बटे एक यानी आठ हो गया। तो चौबीस का सही ऑप्शन आपको क्या होगा, ये आठ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन कह रहा है कि 26 में कि त्रिभुज एबीसी जिसके शीर्ष यहाँ पर देख सकते हैं कि यह दिया हुआ है, तो केंद्रक का निर्देशांक है, तो केंद्रक का निर्देशांक क्या होगा। तो अब देखिए केंद्रक का निर्देशांक निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सभी को आप जो है कि x one plus x two plus x three बटे थ्री कीजिए, फिर y one plus y two plus y three बटे थ्री कीजिए, तो केंद्रक का जो है कि आपको मान निकल जाएगा। तो चलिए इनका हम मान निकाल लेते हैं, इसका केंद्रक का निर्देशांक क्या होगा। तो फॉर्मूला देखिए क्या होता है, x one plus x two plus x three बटा three comma y one plus y two plus y three बटा क्या होता है थ्री। ये केंद्रक निर्देशांक का फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पर देखिए ई एक्स वन का मान हो गया, ई एक्स टू का मान हो गया, ई एक्स थ्री का मान हो गया, तो माइनस दो जोड़ पाँच जोड़ छः बटा तीन ये हो गया। उसके बाद ई दस, ई माइनस आपको चार, ई प्लस क्या हो गया, ई आपको दस बटा ई तीन हो गया। ऐसे कर देना है। करने के पश्चात अब देखिए छः पाँच ग्यारह में से दो गया नौ, नौ में तीन से भाग देंगे तीन हो गया, दस में से छः, दस में से चार गया छः हो गया, दस सौ सोलह, तो सोलह बटे क्या हो गया तीन, तो सोलह बटे तीन देखिए तीन सोलह बटे तीन किसी भी ऑप्शन में नहीं है, इसका मतलब कि इसका जो ऑप्शन दिया है ये आपको रॉन्ग है। इसका सही आंसर क्या होगा, तीन कॉमा सोलह बटे तीन यही होगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, इसमें देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात यहाँ पर देखिए एक सौ बटा क्या है एक सौ इक्कीस, तो उनके संगत भुजाओं का अनुपात। तो देखिए जब आपको क्षेत्रफल दिया रहे भुजा के निकालने के लिए तो वर्गमूल निकाल देना है, और जब आपको भुजा दिया रहे क्षेत्रफल के निकालने के लिए तो वर्ग कर देना है, सिंपल बात है। तो यहाँ पर आपको क्षेत्रफल का अनुपात दिया है, अब भुजा निकालने के लिए इनका वर्गमूल निकाल देना है। अब भुजा दिया रहे क्षेत्रफल निकालना हो तो वर्ग कर देना है, इतना चीज आप लोग याद रखिएगा। तो 100 का वर्गमूल 10 हो जाता है, 121 का 11 हो जाता है, तो दस बटे ग्यारह जो ऑप्शन डी में है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन अब देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि इनके बीच की दूरी, दूरी क्या है, तो दूरी के लिए सूत्र होता है, आप लोग जानिए, वो होता है x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, या नहीं तो आप बोल सकते हैं कि x two minus x one का whole square, y two minus y one का होल स्क्वायर, चूंकि वर्ग है तो इसलिए कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है।
तो इसमें देखिए ये एक्स वन हो गया, ई एक्स टू हो गया, ई वाई वन हो गया, ई वाई टू हो गया। तो पाँच में से चार गया एक, यानी x two minus x one, या चार में से पाँच को घटाएंगे तो माइनस एक, उसी का वर्ग कर देंगे। तो चलिए पाँच में से चार गया एक, एक का आप स्क्वायर कर देंगे plus y two minus y one का होल स्क्वायर, तो एक में से जीरो गया एक, तो एक का स्क्वायर। तो अब देखिए एक का स्क्वायर एक हो गया, इसका भी स्क्वायर क्या हो गया, एक हो गया, तो ये रूट ओवर क्या हो गया, दो। तो रूट ओवर दो ऑप्शन बी में है, तो इसका सही ऑप्शन आपको क्या होगा, बी होगा। सिंपल नियम देखिए, हे इसमें से इसको घटा दीजिए, वर्क कर दीजिए, एक में से जीरो को घटा दीजिए, वर्क कर दीजिए, जैसा हमने किया है। आराम से दूरी निकाल सकते हैं किसी भी जो है कि बिंदु का। अब अगला देखिए उनतीस में कह रहा है कि दो समान कोणिक त्रिभुजों में उसकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान रहता है। किसने कहा? तो ये थेल्स, तो इसका सही ऑप्शन क्या हो गया, थेल्स हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि मूल बिंदु का नियामक होता है तो जीरो जीरो होता है। आप लोग जानिए कि मूल बिंदु का नियामक जीरो जीरो होता है। अगला क्वेश्चन देखिए इकतीस, कह रहा है कि त्रिभुज पी क्यू आर में तो पी क्यू छः सेंटीमीटर, क्यू आर बारह सेंटीमीटर, आर पी जो है कि छः रूट ओवर तीन सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी भुजा क्या है, क्यू आर की सबसे बड़ी भुजा क्या है, क्यू आर की। तो किसी भी त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा क्या होती है, कर्ण होती है। तो ई बारह सेंटीमीटर है, तो मतलब ई क्यू आर हो गया बारह सेंटीमीटर। तो इसको पी क्यू आर त्रिभुज है तो पी यहीं पर होगा। अब देखिए तो बड़ी भुजा के सामने की कोण क्या होती है, समकोण होती है। बड़ी भुजा के सामने की कोण समकोण होती है, तो इसलिए कोण पी जो होगा वो आपको नब्बे डिग्री होगा ऑप्शन सी में। अब कैसे होगा, तो भुजा भी बैठा करके आप लोग चेक कर सकते हैं। तो मान के चलिए कि पी क्यू का मान छः है तो छः दे देंगे, पी आर का मान छः रूट ओवर तीन है तो दे देंगे। तो जानिए कि कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या होता है, लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर। तो बराबर चौवाल से छः के छत्तीस, इनका स्क्वायर करेंगे तो छः के छत्तीस तिया एक सौ आठ। तो यह एक आपको क्या हो गया, समकोण त्रिभुज हो गया। तो इसलिए बारह के सामने का कोण कितना होगा, नब्बे डिग्री होगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो अगला क्वेश्चन आपको कह रहा है यदि बिंदुओं ए माइनस तीन ए और ए जो है कि यहाँ पर देखिए बी, बिंदु बी एक कोमा ए जोड़ चार को मिलाने वाली रेखाखंड का मध्य बिंदु इतना हो तो ए का मान ज्ञात कीजिए। तो मध्य बिंदु निकालने के लिए क्या करते हैं, तो देखिए ए का ना मान सिर्फ निकालना है, तो माइनस तीन में आप क्या करेंगे, देखिए इसको इससे जोड़ेंगे, एक्स वाले मान को एक्स वाले मान के साथ जोड़ेंगे, ये वाई वाला मान है तो वाई वाले मान के साथ जोड़ेंगे, तो माइनस तीन जोड़ एक दो गो संख्या को जोड़े हैं तो दो से भाग देंगे। फिर ए को देखिए, इस पूरे संख्या में जोड़ेंगे तो ए जोड़ यहाँ का संख्या क्या है, ए जोड़ चार है, है ना। अब कितना से भाग देंगे तो दो से भाग देंगे। क्यों? क्योंकि दुइये को ना संख्या को जोड़े हैं, एक संख्या ये पूरा क्या हो गया, दो संख्या, तो इसलिए दो से भाग देंगे। हाँ, इसका जो है कि मध्य बिंदु का नियामक क्या है, माइनस एक एक, तो बराबर में आपको होगा माइनस एक और कोमा एक, ये बराबर में होगा। तो हो गया। होने के पश्चात अब देखिए तो हमको सिर्फ ए का मान निकालना है। देखिए माइनस तीन में एक जोड़ेंगे तो माइनस दो होगा, दो से भाग देंगे तो माइनस एक हो जाएगा। तो ए जोड़ ए दो ए हो गया और ई प्लस ई चार हो गया, तो दो ए प्लस चार, तो दो ए में दो से भाग देंगे तो ए बचेगा और चार में दो से भाग देंगे तो यहाँ पर दो हो जाएगा, तो बराबर माइनस एक प्लस एक हो गया। तो ई मान इसके बराबर होता है, ई मान इसके बराबर होता है, तो यानी ए जोड़ दो जो है वह एक के बराबर होगा। तो ए जोड़ दो बराबर एक हो गया, तो ए बराबर क्या हो गया, एक माइनस दो मतलब माइनस एक, तो इसका मान ए का क्या होगा, माइनस एक होगा। तो बत्तीस का सही ऑप्शन आपको होगा सी, आंसर हो गया आपको माइनस एक। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तैंतीस, कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी में डीई समांतर बीसी, डीई समांतर बीसी, और देखिए एडी बटे डीबी का मान यहाँ पर दिया है। अब कह रहा है कि ए बटे का मान ई है तो ईसी का मान क्या होगा। तो आप लोग एक चीज ध्यान रखिए कि क्या होता है, एडी बटे डीबी बराबर होता है ए ई बटे ई सी होता है, ए ई बटे ई सी। तो यहाँ पर देखिए ए डी बटे डी बी, तो ए डी बटे डी बी का ई मान है डेढ़ बटे तीन है, ई बराबर है तो बराबर देंगे ए ई बटे ई सी, तो ए ई का मान एक है, ई सी का मान आपको निकालना ही है, तो इसमें भाग दीजिए। तो ये देखिए तीन से एक दशमलव पाँच में भाग देंगे तो दशमलव पाँच भाग फल आएगा। अब देखिए कोना कोनी गुना कर दीजिए तो इसी गुना होके यहाँ आ जाएगा, ये जो दशमलव पाँच है इधर गुना में इधर भाग में आ जाएगा, तो एक बटे दशमलव पाँच, दशमलव हटाएंगे यहाँ पर जीरो बैठ जाएगा, पाँच दूनी दस, यानी मान आ गया दो, तो इसी का मान दो। तो देखिए ये आपको हो गया ऑप्शन ए, इसी का मान दो हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, कह रहा है कि कोस थीटा बराबर पाँच बटे तेरह, तो कोसेक थीटा का मान क्या होगा। तो कोस थीटा का मान पाँच बटे तेरह है, तो कुछ भी नहीं करना है, ऐसे करके एक त्रिभुज बना लेना है। बना लिए, बना लेने के बाद देखिए कोस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण होता है, तो आधार का मान पाँच हो गया, कर्ण का मान तेरह हो गया, तो लंब जब आप निकालेंगे तो ई मान आपको बारह निकलेगा।
तो कोसेक थीटा, यहाँ पर आपको क्या निकालना है, कोसेक थीटा। तो कोसेक थीटा बराबर क्या होता है, वो होता है आपको कर्ण बटे लंब होता है। तो कर्ण बटे लंब, तो कर्ण का मान क्या हो गया तेरह, और उसके बाद लंब का मान क्या हो गया बारह। तो तेरह बटे क्या हो गया आपको बारह। तो तेरह बटे बारह किसमें है, ऑप्शन ए में। तो इसका सही ऑप्शन आपको क्या होगा, ए होगा। अब चलिए अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन क्या है, तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस कह रहा है कि यदि एक बारह मीटर ऊंचे खंभे की छाया पृथ्वी पर चार रूट ओवर तीन मीटर लंबी है तो सूर्य का उन्नयन कोण क्या होगा। ये मान के चलिए एगो खंभा है, ये कितना मीटर है, बारह मीटर है। तो इसका जो छाया पड़ता है यानी छाया नहीं होता, छा छा बोलते हैं ना आप लोग, छा, वो जो पिक्चर बनता है आपके शरीर का, तो कोनो खंभे है तब सूरज की रोशनी में है तो उसका बनेगा पिक्चर बनेगा कि नहीं बनेगा, छा जो होता है। तो इतना दूर, कितना दूर लंबी हो जाता है, तो चार रूट ओवर तीन इतना। तो कह रहा है कि सूरज का उन्नयन कोण, तो ये यहाँ पर कितना डिग्री का कोण बनेगा ई कह रहा है। तो ई कह रहा है तो यहाँ पर कोण, तो इनको मान लेते हैं हम थीटा, इनको मान लिया हम थीटा। तो देखिए टेन थीटा बराबर क्या होता है, वो होता है आपको लंब बटे आधार होता है। तो लंब ई खड़ा खड़ी लंब बोल दिया, ई सुता हुआ जो है इसको आधार बोलते हैं। तो बारह बटे चार रूट ओवर क्या हो गया तीन, तो चार तिया क्या हो गया बारह। अब देखिए ऊपर में एक किलो है, नीचे में आधा किलो है, तो एक किलो में आधा किलो से भाग देंगे तो क्या बचेगा आधा किलो, यानी रूट ओवर तीन। तो टेन में कितने डिग्री का मान रूट ओवर तीन होता है, तो टेन में साठ डिग्री का मान रूट ओवर तीन होता है। तो टेन क्या हो गया साठ, यानी टेन थीटा बराबर आपको टेन साठ डिग्री हो गया। तो टेन टेन कैंसिल है, थीटा का मान क्या हो गया साठ डिग्री। तो साठ डिग्री किस ऑप्शन में है, ऑप्शन बी में, जिसका सही ऑप्शन आपको हो गया बी। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छत्तीस। अब देखिए कह रहा है कि one plus tan square theta बराबर है, तो one plus tan square theta जो होता है वो आपको सेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है, डायरेक्टली फॉर्मूले है। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि आर त्रिज्या वाले वृत्त के लिए थीटा कोण वाले त्रिज्यखंड के चाप की लंबाई है। तो देखिए चाप की लंबाई का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर थीटा बटे तीन सौ साठ होता है। मिलाइए किसमें मिल रहा है, तो टू पाई आर थीटा बटे तीन सौ साठ, ऑप्शन बी, ये इसका फॉर्मूले होता है। और त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कहेगा तो पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ। तो यही जो मान आपको दिया है ये त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का मान है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर अड़तीस कह रहा है कि यदि एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर हो तो उस वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। तो देखिए कह रहा है कि वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल बराबर है, यानी परिमाप, सवाल में सोचिए, परिमाप और क्षेत्रफल आपको क्या है, बराबर है, किसका, तो वृत्त का। तो वृत्त का देखिए परिमाप का सूत्र क्या होता है, टू पाई आर होता है।
टू पाई आर होता है। क्षेत्रफल का क्या सूत्र होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो पाई और ई पाई कट गया। यहाँ पर देखिए दो गो आर है, यहाँ पर एक ही गो आर है, तो एक गो आर इससे कट गया। तो देखिए दो बराबर क्या हो गया आर, या आर बराबर क्या हो गया दो, तो त्रिज्या का मान तब दो होगा, तब त्रिज्या का मान क्या होगा, दो होगा। तो देखिए किसमें है, ऑप्शन डी में है। तो कह रहा है यही निकालने के लिए जो हमने निकाल दिया है। अब अगला क्वेश्चन देखिए उनचालीस। तो क्वेश्चन नंबर उनचालीस में कह रहा है, कह रहा है कि यदि ए का मान तीस डिग्री हो तो साइन ए और कोसेक ए का मान कितना होगा। तो सिंपल नियम है, देखिए एंगल जब सेम हो तो ये दोनों का गुणनफल का मान एक ही होता है। चाहे यहाँ पर भी डायरेक्ट बोल सकते हैं या माने रख के करेंगे तो कोई बात नहीं है। तो मान के चलिए कि ए का मान तीस डिग्री रखेंगे तो साइन तीस डिग्री का मान एक बटा दो होता है, कोसेक तीस डिग्री का मान दो होता है, दो दो कट गया तो मान क्या निकल के आया एक। तो इसका सही ऑप्शन आपको हो गया ए आंसर हो गया एक। अगला क्वेश्चन देखिए चालीस, कह रहा है कि एक चक्कर में चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या के पहिया द्वारा तय की गई दूरी है। तो मान के चलिए कि एगो चक्कर में चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या के पहिया द्वारा तय की गई दूरी, तो देखिए तो एक चक्कर जैसे लगाएंगे, एक चक्कर ई, तो देखिए क्या बन रहा है, वृत्त बन गया, वृत्त बन गया। तो वृत्त का एक चक्कर का माप क्या होगा, वृत्त के एक चक्कर का माप होता है वो होता है आपको two pi r, two pi r. तो टू पाई, आप देखिए यहाँ पर आपको जो है कि त्रिज्या का मान चौदह है तो गुना आप चौदह कर देंगे, तो चौदह करेंगे तो ये आपको हो गया। तो यहाँ पर हमने कर दिया है, करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको क्या हो गया अट्ठाईस पाई, अट्ठाईस पाई, चौदह दूनी अट्ठाईस पाई, तो ये अट्ठाईस दे देंगे। पाई का मान बाईस बटा क्या होता है सात होता है, तो सात चौके ये अट्ठाईस हो गया, सात चौके अट्ठाईस, तो बाईस चौके क्या हो गया अट्ठासी, तो अट्ठासी सेंटीमीटर आपको हो जाएगा, अट्ठासी सेंटीमीटर। तो ये यहाँ पर देखिए अट्ठासी किसमें है, ऑप्शन बी में है, इसका सही ऑप्शन आपको हो गया अट्ठासी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए कह रहा है कि सेक नब्बे डिग्री में से, तो देखिए सेक किसमें बदल जाता है नब्बे डिग्री पर, तो कोसेक में, तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा सी, इसका सही ऑप्शन आपको हो गया सी। फिर इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर बयालीस कह रहा है कि यदि शंकु की त्रिज्या आर, तिर्यक ऊंचाई एल हो तो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा। तो शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है पाई आर एल होता है, पाई आर एल। इसका सही ऑप्शन आपको होगा बी, पाई आर एल। संपूर्ण वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का आता तो पाई आर एल अब प्लस क्या करते हैं, पाई आर स्क्वायर करते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि निम्नलिखित में कोण एक बटे दो के बराबर है, तो साइन तीस डिग्री का मान एक बटे दो होता है, तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा डी, साइन तीस डिग्री। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि दो बेलन के त्रिज्या का अनुपात, देखिए यहाँ पर दो अनुपात तीन है, ऊंचाई का अनुपात तीन अनुपात दो है, तो उनके आयतनों का अनुपात क्या होगा। तो बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो दो गो बेलन है, तो बेलन का आयतन, फर्स्ट बेलन का आयतन और सेकेंड बेलन का आयतन निकालना है, तो ये होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो चूंकि दो गो त्रिज्या है, दो गो ऊंचाई है, तो एच वन कर देंगे, पहला के लिए आर वन, दूसरा के लिए एच वन। पहला देखिए, पहला ऊपर के लिए लिख रहे हैं तो इसका आर वन एच वन होगा। अब दूसरा के लिए क्या होगा, ई आर टू का स्क्वायर ई एच टू होगा। तो मान पाई पाई कट गया, आर वन, आर वन का मान आपको देखिए ई आपका हो गया आर वन, ई आपका हो गया are to, ई आपका हो गया एच वन, ई आपका हो गया एच टू। यहाँ पर देखिए तो आर वन का स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर तो चार हो गया एच वन, तो एच वन का मान तीन हो गया। फिर देखिए are to का स्क्वायर तो are to का मतलब तीन, तो तीन तिया नौ हो गया। और फिर देखिए एच टू, तो एच टू का मान क्या हो गया दो, तो ये हो गया दो, तो तीन तिया नौ, दो दूनी चार, दो बटे तीन यानी दो बटे तीन, तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा डी। तो फॉर्मूला बैठा करके आराम से मान को निकाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि एक वृत्त की जीवा की लंबाई वृत्त के त्रिज्या के बराबर हो तो जीवा द्वारा केंद्र पर बनाया गया कोण बराबर है। देखिए तो एगो वृत्त की जीवा की लंबाई, एगो वृत्त की जीवा की लंबाई वृत्त के त्रिज्या के बराबर है। तो देखिए एगो वृत्त है, इसमें जीवा की लंबाई, तो यहाँ से यहाँ तक के लंबाई को हम जीवा कहते हैं, यह किसके बराबर है, त्रिज्या के बराबर है। तो त्रिज्या के बराबर हो जाए तो मतलब ई त्रिज्या हो गया, तो ई बराबर है, तो ई त्रिज्या है तो ई भी तो बराबर है ना होगा। तो जब तीनों भुजा बराबर हो जाए तो कौन त्रिभुज का निर्माण कर रहा है, तो देखिए समबाहु त्रिभुज का निर्माण कर रहा है। तो समबाहु त्रिभुज के कोण कितने डिग्री होते हैं, साठ डिग्री होते हैं। तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा बी, साठ डिग्री का कोण बनाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि जब दो सिक्के उछाले जाते हैं तो दो चित आने की, दो चित, यहाँ पर क्या है कि दो चित आने की प्रायिकता क्या होगी। अब यहाँ पर देखिए तो जब दो सिक्के उछाले जाते हैं तो चार परिणाम प्राप्त होगा आपको। तो चार परिणाम यहाँ पर देखिए, या हो सकता है कि एक बार दोनों पर जो है कि टेल टेल ही आ जाए एक परिणाम, या हो सकता है कि एक पर जो है कि टेल आए, एक पर क्या आए हेड आए, ये हो सकता है। या तो हो सकता है एक पर हेड आए, दूसरे पर क्या आ जाए टेल आ जाए। या तो एक हो सकता है कि दोनों पर जो है कि हेडे आ जाए। तो यही चार परिणाम आपको प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पर देखिए परिणाम कितना दिया, तो चार गो परिणाम दिया, एक दो एक दो तीन चार, चार परिणाम दिया। तो कह रहा है कि दो चित, तो दो गो चित आना चाहिए, तो दो गो चित क्या आएगा, एक ही ना आएगा, तो एक, कुल परिणाम क्या हो गया चार। तो देखिए एक बटे चार, इसका सही ऑप्शन आपको हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन नंबर सैतालीस कह रहा है कि पी ए और पी बी ओ केंद्र वाले वृत्त की स्पर्श रेखाएं हैं, वृत्त की स्पर्श रेखाएं हैं, तो ए पी ओ तीस डिग्री, तो ए ओ बी का मान क्या होगा। तो देखिए एगो वृत्त है, यही एगो वृत्त है, हो गया। होने के पश्चात यहाँ पर जो है कि एक बाह्य बिंदु है, इसका नाम पी है, ये आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया, वृत्त का एक केंद्र ओ हो गया, ये इसमें मिला, ये इसमें मिला। देखिए यहाँ पर भी आपको नब्बे डिग्री बनेगा, यहाँ पर भी आपको नब्बे डिग्री बनेगा। अब यहाँ पर देखिए कह रहा है कि ए पी ओ का मान जो है कि ए पी ओ, इसको ओ मानना है, तो A P O, A P O यानी ई कोण जो है आपको तीस डिग्री है, तो ई भी कोण आपको तीस डिग्री ही होगा, ये भी कोण आपको तीस डिग्री ही होगा। तो तीस तीस क्या हो गया साठ, तो इस साठ डिग्री हो गया, तो हमने इसका इन दोनों का योग कितना होगा एक सौ अस्सी डिग्री। तो ये साठ है तो ये पूरा कोण कितना हो जाएगा एक सौ बीस डिग्री, यानी ए ओ बी यानी इस कोण का यह कोण दुगुना होता है, तो ये तीस तीस साठ हो गया, साठ दूनी एक सौ बीस, तो ए ओ बी एक सौ बीस डिग्री होगा। तो इसमें एक सौ बीस डिग्री जो है कि किसी भी ऑप्शन में नहीं है, तो ये इसका होगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि यदि कोस ए बराबर साइन ए, तो कोस ए साइन ए कितने डिग्री एंगल पर बराबर होता है, तो पैंतालीस डिग्री में दोनों का मान जो है कि सेम होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अर्धवृत्त का कोण होता है, तो अर्धवृत्त का कोण समकोण होता है नब्बे डिग्री, ये फॉर्मूले है क्लास नाइन्थ का प्रमेय है। क्वेश्चन नंबर पचास, तो कह रहा है कि इसका मान क्या होगा, तो इसमें चार कॉमन ले लीजिए, तो क्या होगा साइन स्क्वायर थीटा जोड़ कोस स्क्वायर ये थीटा, तो चार गुना, अब देखिए साइन स्क्वायर थीटा जोड़ कोस स्क्वायर थीटा का मान एक होता है, तो चार गुना एक चार हो गया, तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा डी। कह रहा है कि निम्न में कौन सी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है, प्रायिकता हो सकती है, तो देखिए एक से अधिक प्रायिकता नहीं होती है, किसी भी घटना की प्रायिकता जो होती है वो आपको जीरो से लेकर के वो एक तक ही होती है, जीरो से लेकर के एक तक। तो यहाँ पर देखिए एक एक होगा, यानी ना तो निगेटिव होता है ना ही एक से अधिक होता है। तो इक्यावन का सही ऑप्शन आपको हो गया ए। अगला क्वेश्चन देखिए बावन, कह रहा है कि बहुलक है, तो जो संख्या देखिए सबसे अधिक बार आएगा वही बहुलक होगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे अधिक बार कौन आता है, तो दो देखिए, दो को हम चेक करते हैं, एक दो, दो दो बार ही आ रहा है। फिर यहाँ पर तीन है, तीन को चेक करते हैं तो तीन जो है आपको एक बार ही आ रहा है। छः को चेक करते हैं, एक दो तीन, छः तीन बार आ रहा है। जीरो को चेक करते हैं तो जीरो एक बार ही आ रहा है। तो सबसे अधिक बार कौन आ रहा है, छः, एक दो तीन, छः तीन बार आ रहा है। तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा सी। जो जितना बार अधिक आएगा वही बहुलक होता है। तो सबसे बहुलक मतलब क्या, बहु मतलब बहुत बार, तो जो बहुत बार आता है वही बहुलक। तो ऐसा नहीं कि ये सबसे बड़ा संख्या उसको बहुलक मार देना आठ, ऐसा नहीं, जो बहुत बार आता है यानी छह सबसे ज्यादा बार आता है यही इसका बहुलक हुआ। अगला क्वेश्चन देखिए तिरपन, और यदि एक गोले की त्रिज्या सात सेंटीमीटर हो तो इसका आयतन क्या होगा। तो देखिए गोला का त्रिज्या सात सेंटीमीटर है तो आयतन पूछ रहा है, तो गोला का जो है कि आयतन क्या होता है, वो होता है आपको चार बटे तीन, अब पाई आर क्यू होता है, पाई आर क्यू, तो चार बटे तीन हो गया। अब पाई का मान आपको देखिए बाईस बटे सात होता है, बाईस बटे सात, आर क्यू, तो आर का मान सात है तो सात तीन बार गुना होगा, सात तीन बार गुना हो गया, तो सात और सात कैंसिल हो गया। होने के पश्चात अब देखिए तो यहाँ पर एक बटा तीन का सवाल है, तो ट्रिक याद रखिए, तीन जैसे नीचे में आ गया तो हे देखिए तीन यहाँ पर भी आ रहा है, तो समझ जाना यही इसका ऑप्शन होगा, या नहीं तो आप क्या कीजिए गुना करके पूर्णांक में निकाल लीजिए तो यही मान आपको आएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन ये कह रहा है कि आंकड़ा, यहाँ पर देखिए आंकड़ा डाटा आपको दिया गया है, तो यहाँ पर कह रहा है कि रेंज निकालिए परिसर। तो परिसर कैसे निकालते हैं किसी भी डाटा का, तो सबसे जो है कि लोवेस्ट जो आपको नंबर होता है और सबसे हाईएस्ट जो नंबर होता है उसी का अंतर उसका रेंज होता है। तो सबसे कम संख्या इसमें ढूंढिए कौन है, सबसे कम संख्या, तो सबसे कम संख्या आपको सात हो गया, सबसे कम संख्या आपको सात हो गया। और सबसे अधिक संख्या ढूंढिए कौन है, तेरह छब्बीस, ये ये देखिए ये तैंतीस सबसे अधिक संख्या हो गया। तो इन दोनों का जो अंतर होगा तैंतीस माइनस सात, यही इसका परिसर होगा। तो तैंतीस में से सात गया, ये छब्बीस, ऑप्शन ए में है। इसका सही ऑप्शन आपको हो गया ए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है, तो अगला क्वेश्चन पचपन है, कह रहा है कि एक बेलन के आधार का व्यास, तो व्यास आपको यानी डी आपको अट्ठाईस दिया है, तो त्रिज्या क्या होगा, व्यास का आधा होता है, मतलब चौदह सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इसकी ऊंचाई एच का मान आपको बीस दिया है, तो इसका वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा, तो बेलन का जो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है वो होता है आपको टू पाई आर एच, ये फॉर्मूला है। तो टू पाई का मान बाईस बटे सात होता है, आर का मान देखिए चौदह है तो चौदह दे देंगे, एस का मान बीस है तो यहाँ पर बीस दे देंगे, तो सात दूनी क्या हो गया चौदह। अब देखिए बाईस दूनी चौवालीस दूनी अट्ठासी, अट्ठासी गुना बीस तो सत्रह सौ साठ। तो देखिए इसका सही ऑप्शन आपको होगा सी, सत्रह सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। अगला क्वेश्चन देखिए, यही ट्रिक के माध्यम से बनाइए, ट्रिक के माध्यम से खटाक से बनेगा किसी भी, देखिए दिमाग लगा देना, इसका डायरेक्ट मान एक होगा। कैसे होगा, तो ई एंगल ई एंगल को जोड़ दीजिए, अगर नब्बे डिग्री पूर गया तो एकदम दिमाग लगा दीजिएगा इसका मान एक होता है। देखिए इकसठ में उनतीस जोड़िए नब्बे, और वैसे भी आप इधर इसको निकालेंगे तो देखिए साइन उनतीस डिग्री है ना, तो इसको हम लिख सकते हैं कोस इकसठ डिग्री को कि साइन नब्बे डिग्री यानी नब्बे डिग्री माइनस इकसठ ऐसे लिख सकते हैं, क्योंकि साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है कोस थीटा, तो थीटा की जगह इकसठ। तो अब देखिए तो साइन ये आपको उनतीस हो गया, ये नब्बे डिग्री में से इकसठ गया तो ये भी साइन उनतीस हो गया, तो ई ई कट गया, मान क्या हो गया एक। और वैसे भी सिंपल इसको इसको जोड़ दीजिए, नब्बे पुर गया, मान एक निकाल दीजिए। इसका सही ऑप्शन है आपको हो गया बी। इस प्रकार का देखिए एगो सवाल रहेगा ही आपके बोर्ड एग्जाम में, तो दिमाग कुछ भी नहीं लगाना है, दोनों को मान देखिए योग अगर नब्बे है तो एक मारना ही है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन आलेख द्वारा निर्धारित किया जा सकता है? तो देखिए जिसका संचयी बारे में उसका आलेख द्वारा निर्धारण किया जाता है। तो देखिए आपको बहुलक माध्यक ये हो गया, इसका जो है कि आलेख द्वारा निर्धारित किया जाता है, इसलिए इसका सही ऑप्शन आपको क्या होगा बी, माध्यक का जो है कि आलेख द्वारा निर्धारित किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी में टेन थीटा बराबर व्हाट, तो टेन थीटा का मान क्या होगा, टेन थीटा का मान क्या होगा, तो यहाँ पर थीटा है तो थीटा यहाँ पर आपका आंख है, जहाँ पर थीटा वहां पर आपका आंख, तो सामने का ई भुजा लंब ई आधार हो गया, तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार, यानी ए बी बटे बी सी। ए बी का मान क्या है चार के है, तो यहाँ पर आपको क्या देना है चार के, और बी सी का मान आपको क्या है तीन के, तो यहाँ पर आप तीन के देंगे, के और के कैंसिल, यानी चार बटे तीन ऑप्शन बी में है। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि कोस ए और सेक ए, तो इनका फॉर्मूले होता है सेक थीटा गुना कोस थीटा बराबर एक। तो यहाँ पर ए है, थीटा के स्थान पर ए है, यानी एंगल सेम रहने पर दोनों का गुणनफल कोस सेक का गुणनफल एक होता है। तो ए और ए एंगल सेम है तो दोनों का गुणनफल क्या होगा, एक होगा। ये फॉर्मूले है, तीन फॉर्मूला को आप लोग याद रखिए किस चीज का, तो वो आप ये देखिए साइन थीटा कोसेक थीटा बराबर एक होता है। दूसरा फॉर्मूला देखिए, टेन थीटा कोट थीटा, इन दोनों का गुणनफल एक होता है। तीसरा फॉर्मूला यहाँ पर देखिए, कोस थीटा और आपको हो गया सेक थीटा, इन दोनों का मान एक होता है, गुणनफल का मान, तो इसलिए इसका सही ऑप्शन आपको होगा सी। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला ऑब्जेक्टिव। तो यहाँ पर देखिए अगला ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑब्जेक्टिव नंबर साठ कर है कि बिंदु यहाँ पर देखिए कि मूल बिंदु से दूरी क्या होगी, तो ई बिंदु दिया है, और मूल बिंदु का नियामक क्या होता है, जीरो और जीरो होता है। तो जब दूरी निकालेंगे यानी ए और जीरो की दूरी, तो जीरो में से आपको माइनस ए को घटाना पड़ेगा, तो जीरो माइनस ए, अब माइनस ए ई है ये है, तो प्लस ए हो गया इनका होल स्क्वायर जोड़। अब देखिए फिर जीरो में से बी को घटाना होगा, तो जीरो और प्लस क्या हो गया बी, चूंकि माइनस तो यहाँ से सूत्र से आता ही है, ये माइनस में है ही है तो माइनस माइनस प्लस हो गया, स्क्वायर हो गया। तो ए में जीरो को जोड़ेंगे ए ही होगा, तो ए का स्क्वायर जोड़ बी में जीरो को जोड़ेंगे तो बी होगा, तो बी का स्क्वायर, तो रूट ओवर ए स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर, तो किसमें है ऑप्शन ए में है, तो इसका सही ऑप्शन आपको हो गया ए, आंसर हो गया रूट ओवर ए स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर। तो देखिए यही हमको निकालना था जो हमने निकाल लिया है। अब देखिए सभी ऑब्जेक्टिव को हमने सही सही से सोल्व कर दिया है। आप लोग जो है कि संपूर्ण तैयारी चाहते हैं, चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव का सभी सब्जेक्ट का चाहते हैं, तो इस चैनल के साथ निश्चित रूप से ही जुड़ जाइए। इसी प्रकार से एक्सप्लेन के साथ हम एक एक ऑब्जेक्टिव को सोल्व करके आप लोगों को बताएंगे।